Yes, we are live now. Hello friends, this is Vishwas, welcome to Oxford classes. Discuss करेंगे आज हम लोग सब्जेक्ट सेंटेंस के कुछ बेसिक पार्ट पर, है ना दोस्तों। जो BASIC GRAMMAR का सेशन ये है कि हम लोग उसमें जो पहला वीडियो था हमारा और प्लेलिस्ट में भी और वीडियो है तो वहाँ जाकर के आप लोग देख सकते हैं। लेकिन जो हमारा BASIC GRAMMAR को अभी लेटेस्ट पार्ट है उसमें मैंने आपको बताया था कि हम हर दिन आपका जो कि शाम को सात बजे हमारा साढ़े सात बजे ये, अ, वीडियो आपको मिलता है, हमेशा साढ़े सात बजे से ये वीडियो आपको मिलेगा दोस्तों। अ, BASIC GRAMMAR का क्या होगा, ये BASIC GRAMMAR का BASIC GRAMMAR जिसमें हम बहुत अच्छे से सारी चीज़ें पढ़ रहे हैं, एक एक कॉन्सेप्ट, कैसे हम P Q R S solve करेंगे दोस्तों, कैसे हम क्लोज टेस्ट सॉल्व करेंगे और कैसे हम पैसेज को सॉल्व करेंगे। यहाँ पर हम सारे कॉन्सेप्ट को आपको बताते हैं दोस्तों, हर टाइप के। देखिए, आ, ये आपका जो ये तीसरा पार्ट है, मैंने ग्र-, सिलेबस डिस्कस किया था, तो ये आपका कंप्रिहेंशन के पार्ट में आते हैं। तो कंप्रिहेंशन आपका total based on reading skill, reading skill पर बेस्ड होता है दोस्तों। तो यहाँ पर मैं इस टॉपिक को साथ ही साथ डिस्कस करता हूँ और BASIC GRAMMAR का खूबसूरती से सेशन लेके आगे बढ़ रहा हूँ दोस्तों। तो उसी कड़ी में आज हम सेंटेंस के दो पार्ट है, ये क्या है, पार्ट हैं, काइंड्स हमने पिछले वीडियो में पढ़ लिया है कि पांच काइंड्स होते हैं, कौन-कौन से, असर्टिव, इंट्रोगेटिव, इम्परेटिव, एक्सक्लेमेटरी और ऑप्टेटिव। ये हमने पांचों टाइप के जो काइंड्स हैं वो पढ़ लिए दोस्तों। आज हम डिस्कस करेंगे सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट पर। दोस्तों यहाँ देखिए कि क्या होता है सब्जेक्ट और क्या होता है प्रेडिकेट। तो इसको मैं थोड़ा सा डिवाइड करूँगा, समझ लीजिए कैसे, क्योंकि ये जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट में आपको दो पार्ट मिलते हैं, कौन-कौन। एक आपको मिलता है मेन वर्ड, पहले क्या मिलता है मेन वर्ड, दूसरा आपको क्या मिलता है क्वालिफायर, क्वालिफायर, ठीक है ना, मेन वर्ड और क्या है क्वालिफायर। और क्वालिफायर को आपको क्वालिफाई करने वाले क्या-क्या हो सकते हैं समझ लीजिए। क्वालिफायर में क्वालिफाई करने वाले डिटरमिनर, एडजेक्टिव और एडजेक्टिव फ्रेज। ठीक है दोस्तों, क्वालिफायर में डिटर्मिनर, एडजेक्टिव और एडजेक्टिव फ्रेज होते हैं। और मेन वर्ड में क्या होता है आपका, ये मेन होता है, मेन होगा तो एक ही होगा, है ना। और मेन वर्ड क्या है आपका, सब्जेक्ट। क्या है, सब्जेक्ट। और सब्जेक्ट को और किस नाम से जानते हैं, डूअर। डूअर क्या होता है, काम को करने वाला। काम को करने वाले को ही हम क्या कहते हैं, कर्ता, करने वाला। काम को करने वाले को हम क्या कहते हैं, कर्ता। कर्ता that is subject. Getting point, ये सब्जेक्ट है दोस्तों। तो सब्जेक्ट आपका मेन वर्ड हुआ। मेन वर्ड में कौन, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट यानी कि डूअर, डूअर यानी कि काम को करने वाला, और काम को करने वाला कौन, सब्जेक्ट। Getting point. अब इस काम करने वाले को क्वालिफाई करने वाले कौन कौन हो सकते हैं, या तो डिटर्मिनर हो सकता है। डिटर्मिनर की बात करें तो वो आपका आर्टिकल, क्या हो सकते हैं, आर्टिकल, या फिर आपके पजेसिव एडजेक्टिव हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं, पजेसिव एडजेक्टिव हो सकते हैं। ये एडजेक्टिव विशेषता बताने वाले, एडजेक्टिव फ्रेज, ये भी विशेषण वाक्यांश होते हैं। ठीक, तो इनका हम यूज खूबसूरती से करेंगे। बस इसको थोड़ा समझ लेते हैं, इसका पार्ट क्या है। हमारा प्रेडिकेट स्टार्ट कहाँ से होता है, प्रेडिकेट हमारा शुरू कहाँ से होता है, तो प्रेडिकेट हमारा वर्ब से स्टार्ट होता है। कहाँ से, वर्ब से। उसके बाद हमारा क्या आता है, ऑब्जेक्ट, देन कॉम्प्लीमेंट। क्या आता है दोस्तों, कॉम्प्लीमेंट। थोड़ा इसको मैं बड़े में लिखता हूँ, ऑब्जेक्ट, और ये आपका क्या है, कॉम्प्लीमेंट। ये जरा यहाँ से एक पॉइंट नोट कर लीजिएगा दोस्तों, कॉम्प्लीमेंट आपके दो होते हैं, स्पेलिंग करेक्शन में पूछा जाता है, कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट। ये C O M P L I M E N T, C O M P L E M E N T, complement दो होते हैं, एल I L E. तो इसमें डिफरेंस समझ लीजिए दोस्तों, इसको स्टार बना के नोट कर लीजिएगा आप लोग। कॉम्प्लीमेंट ये होता है अभिवादन करना या बधाई देना, स्वागत करना, अभिवादन करना, कॉम्प्लीमेंट। ये होता है आपका जो ई वाला होता है पूरक। क्या होता है, पूरक, सप्लीमेंट जिसको कहते हैं दोस्तों, यानी कि जो किसी का सहयोगी होता है वो आप क्या है, कॉम्प्लीमेंट होता है। गेटिंग पॉइंट। तो ये पॉइंट आप जरूर नोट कर लीजिएगा। तो इस वर्ब को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, कौन-कौन से, एक आपका आता है ऑक्सिलरी वर्ब। क्या आता है दोस्तों? ऑक्सिलरी वर्ब। दूसरा आता है आपका मेन वर्ब। क्या आता है? मेन वर्ब। ठीक है दोस्तों, ऑक्सिलरी वर्ब और मेन वर्ब में टूट गया आपका। ऑक्सिलरी वर्ब में भी आपके कितने पार्ट होते हैं? दो पार्ट होते हैं। कौन कौन से? प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब और दूसरा आपका modal auxiliary verb. Getting point दोस्तों? यदि मेन वर्ब की बात करें तो मेन वर्ब में आपका ट्रांजिटिव वर्ब होता है, ट्रांजिटिव वर्ब होता है। दूसरा आपका क्या होता है? इंट्रांजिटिव वर्ब, इंट्रांजिटिव वर्ब। ठीक है दोस्तों, ध्यान समझिएगा। जो ऑब्जेक्ट की बात करें हम तो ऑब्जेक्ट आपका दो पॉइंट में टूटता है, एक आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, एक आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, जिसका यूज, जिसका यूज आपका नरेशन के साथ साथ बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है वॉइस में। वॉइस में ऑब्जेक्ट यानी कि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट का बहुत ही अहम रोल है, यानी कि बहुत ही अच्छे तरीके से यूज किया जाता है दोस्तों। क्योंकि हमेशा हम जानते हैं कि एक्टिव और पैसिव में आ, क्या करते हैं, जो ऑब्जेक्ट होता है उनको सब्जेक्ट बनाया जाता है और जो सब्जेक्ट होता है उसको ऑब्जेक्ट बनाया जाता है। समस्या तब उत्पन्न होती है दोस्तों जहां पर आपको डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों दे रखता हो, है ना, क्योंकि ऑब्जेक्ट तो दोनों हैं और दोनों को कैसे हम पैसिव में यूज करते हैं, और एग्जामिनर आपको दोनों ऑब्जेक्ट से ऑप्शन में क्वेश्चन बना करके देता है। गेटिंग पॉइंट दोस्तों? तो <coughs> बहुत ही खूबसूरत से इनको डिस्कस करेंगे हम लोग। आइए चलते हैं कॉम्प्लीमेंट की बात करते हैं। कॉम्प्लीमेंट भी आपके दो टाइप के होते हैं। कितने? दो टाइप के होते हैं। मैं यहाँ लिख देता हूँ सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट और आपका ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट। ठीक है दोस्तों, तो सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट, यहाँ से हम डिफरेंट सीखेंगे कि ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट में अंतर क्या है। ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट में अंतर क्या है ये सीखेंगे, और सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट क्या होता है ये सीखेंगे। देखिए दोस्तों, ये जो मैंने एक सेंटेंस बनाया है ये सेंटेंस के पार्ट हो गए। क्या हो गए? पार्ट हो गए। और जो आपसे P Q R S question पूछा जाता है वो क्या होता है? सेंटेंस का टूटा हुआ भाग ही होता है, जिसको हमको अरेंज करना होता है दोस्तों, है ना। क्या करना होता है? अरेंज करना होता है। और अरेंज करने के लिए इस सेंटेंस के इन पूरे पॉइंट को हमको दिमाग में रखना होता है।
कि कहाँ पर हमको एडजेक्टिव रखना है, कहाँ पर एडजेक्टिव फ्रेज का यूज़ करना है, कहाँ पर हमको पहले डायरेक्ट ऑब्जेक्ट रखना है कि इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट रखना है। यदि आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट बाद में आ रहा है तो हमको कौन सा प्रीपोजिशन यूज़ करना है, और कॉम्प्लीमेंट यदि यूज़ है तो सब्जेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा है या ऑब्जेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा है, तो वो आपको ये पूरा निचोड़ आपको इस सेंटेंस में और इसके माध्यम से मिलता है। क्या सॉल्व करने में? पी क्यू आर एस, जो आपको चार ऑप्शन में तोड़ के देता है। दोस्तों ये स्ट्रक्चर हमेशा दिमाग में रखिए। अब हम लोग एक टॉपिक को डिस्कस करेंगे, what is the subject, what is predicate, कि सब्जेक्ट क्या होता है और प्रेडिकेट क्या होता है। देखिए आपको लग रहा होगा कि सब्जेक्ट और प्रेडिकेट आप कुछ नहीं है, कर्ता और विधेय है, जो कि हम बहुत ही छोटी क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हैं दोस्तों। लेकिन सही बात है, आप इसको बहुत ही छोटी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन इसमें अब आपको कुछ बेसिक बेसिक बातें मिलेंगी जो आपको P Q R S solve करने के साथ ही साथ आपको कंजंक्शन और प्रीपोजिशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाली है। तो देखिए कोई चीज़ शुरुआत होती है तो छोटे से ही होती है, हमने वहाँ बेसिक सीखा और ये बेसिक ही ग्रामर है जो आपको उसी का निचोड़ है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। दोस्तों तो बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर। और अभी तक हाँ आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि यदि आप सब्सक्राइब ना किए हों और लाइक ना किए हों तो दोस्तों उसको ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि वो एक हमको इंस्पायरेशन होता है, मोटिवेशन होता है जिससे आप तक वीडियो पहुंचाते हैं। हाँ ना दोस्तों, बाकी हमको और कुछ नहीं चाहिए, बस इतना ही चाहिए कि आप इतना हमारा काम कर दीजिए कि वो जो आपका रेड कलर का सब्सक्रिप्शन होता है वो प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए दोस्तों। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं सब्जेक्ट। बाकी ये आप नोट कर लीजिएगा, हम चलते हैं अब एक एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे यहाँ पर, फिर इसको हम कल के वीडियो में करेंगे। ये आपका आज ये इतना समझिए दोस्तों। देखिए आइए चलते हैं सब्जेक्ट। सब्जेक्ट को दो पार्ट में हमने तोड़ा, क्वालिफायर और मेन वर्ड। ध्यान दीजिए, जैसे मैं एग्जांपल के रूप में लूँ, Ram is an intelligent boy, Ram is an intelligent boy, my son son is an intelligent बॉय। दो सेंटेंस हमने लिखे हैं दोस्तों, इस सेंटेंस में नज़र डालिए और इनको हम एक्सप्लेन करते हैं। कह दिया Ram is an intelligent boy. Ram क्या है? इंटेलिजेंट बॉय है। क्या है दोस्तों? इंटेलिजेंट बॉय है। तो यहाँ पर देखिए राम इंटेलिजेंट, ठीक है, कोई बात नहीं। ये हमारा इस पूरे सेंटेंस के घर का क्या है? मुखिया है। क्या है दोस्तों? मुखिया। इंटेलिजेंट कौन है? राम ही है। और राम क्या है यहाँ पर? सब्जेक्ट। क्या है? सब्जेक्ट। ठीक है, जैसे ये दूसरा एग्जाम्पल, तीसरा एग्जाम्पल देता हूँ कि रानी डांसेज, देखिए दोस्तों, Rani dances in the hotel, in the hotel. तो ये जो रानी है वो कौन सा एक्शन कर रही है? डांस करने का। कहाँ कर रही है? होटल में। तो ये जो एक्शन है, एक्शन यानी कि कार्य है, वो कौन कर रहा है? रानी कर रही है। अब ये रानी कर रही है तो यानी काम को करने वाले को हमने क्या कहा? डूअर। और डूअर को हमने क्या नाम दिया? सब्जेक्ट। और सब्जेक्ट को हिंदी में क्या कहते हैं? कर्ता। कर्ता यानी काम को करने वाला। तो दोस्तों ये काम को करने वाला इस पूरे सेंटेंस का, इस वाक्य का जो कर्ता धर्ता है यानी काम को करने वाला है वो हमारा कौन है? सब्जेक्ट है। गेटिंग पॉइंट। तो ये काम को करेगा और काम कर भी रहा है, तो ये हमारा मुखिया हो गया। और मेन वर्ड यानी कि मुख्य शब्द कौन हुआ? हमारा सब्जेक्ट हुआ। गेटिंग पॉइंट। अब इस सेंटेंस में लेते हैं, इसमें हमने कह दिया आपको माई सन, मेरा लड़का इज एन इंटेलिजेंट बॉय। क्या है? इंटेलिजेंट बॉय है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर ये आपका नाउन यानी कि मुख्य शब्द है जो कि सब्जेक्ट के रूप में है, है कि नहीं? मुख्य शब्द। लेकिन ये क्या है? माई। माई क्या है दोस्तों? ये नाउन है। ये क्या है भाई? मेरा लड़का। मैंने लड़के के ऊपर अधिकार शो कर दिया, कर दिया। जब मेरा लड़का है तो ये इसके ऊपर अधिकार शो कर रहा है, और अधिकार शो करने का मतलब है कि पॉजिटिव, अधिकार मीन्स पोजीशन। क्या होता है? पोजीशन। हम लोग आगे पढ़ेंगे कि वो क्या होता है पोजीशन, पॉजिटिव केस। तो ये आपका पोजीशन यानी अधिकार शो करने का काम आता है। और देखिए, और हमने कहा कि इस मेन वर्ड को क्वालिफाई करते हैं तीन तरीके से, डिटर्मिनर, एडजेक्टिव, एडजेक्टिव फ्रेज। तो क्या है ये? एडजेक्टिव है। और कैसा एडजेक्टिव है? पॉजिटिव एडजेक्टिव। अब व्हाट इज एडजेक्टिव? एडजेक्टिव क्या है? तो जैसे हम बात करें कि यदि हम कह दें ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल, ठीक है। अब ब्यूटीफुल ये आपका एडजेक्टिव है। अब ब्यूटीफुल क्या है? गर्ल। गर्ल की बात करें, एक मिनट के लिए इसको हाइड कर दीजिए। गर्ल की बात करें तो ये समान सी लड़की है, कभी किसी की नज़र नहीं होगी, लेकिन ज़रा जैसे मैं कह दूँ ब्यूटीफुल तो ये उसकी विशेषता बन गई कि नहीं, और जैसे ही विशेषता बताएगा क्या होगा? एडजेक्टिव होगा। गेटिंग पॉइंट दोस्तों, क्या होगा? एडजेक्टिव होगा। एक सेंटेंस अब क्या है, व्हाट इज एडजेक्टिव फ्रेज? क्या है एडजेक्टिव फ्रेज? समझ में आ रहा है एडजेक्टिव फ्रेज क्या है? तो एडजेक्टिव फ्रेज आपका, देखिए ये फ्रेज शब्द जुड़ा है, तो फर्स्ट सेशन में आपने देखा होगा कि different between clause and phrase, हाँ आपको बताया था मैंने, तो यहाँ पर एक बार फिर समझ लीजिए कि फ्रेज क्या है। फ्रेज देखिए, जहाँ पर आपको सामान्य सी बात में नज़र डालें, आम भाषा में, आम भाषा में नज़र डालें कि जल्दी से सॉर्ट आउट कर लें, और ये क्लॉज, तो फ्रेज में आपको सब्जेक्ट और वर्ब नहीं मिलता है दोस्तों, लेकिन क्लॉज में सब्जेक्ट और वर्ब, यानी क्लॉज का खुद का सब्जेक्ट और वर्ब होता है, फ्रेज का अपना सब्जेक्ट और वर्ब नहीं होता, जिसको हम वाक्यांश के नाम से जानते हैं दोस्तों, ठीक है। यानी कि group of words, group of words which is, which is not make a complete sense, which is not a make a complete sense is called phrase. Group of words which is make a complete sense is called clause. यानी कि शब्दों का ऐसा समूह जो आपको, अ, अर्थ दे लेकिन कंप्लीट अर्थ ना दे, वो क्या कहलाएगा? आपको फ्रेज कहलाएगा। लेकिन आपको जो आपका, अ, शब्दों का ऐसा समूह जो आपको क्या दे, अर्थ दे और कंप्लीट अर्थ दे दोस्तों, क्या कहलाएगा आपका? क्लॉज। और, अ, clause always have own subject and own verb, यानी कि क्लॉज का खुद का हमेशा एक सब्जेक्ट होता है और एक वर्ब होता है। गेटिंग पॉइंट दोस्तों? तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है भाई। चलिए, तो यहाँ पर मैं भाई बात कर रहा था एडजेक्टिव फ्रेज की। तो यहाँ जब एडजेक्टिव वर्ड लगा हुआ है तो इस फ्रेज के साथ कई सारे एडजेक्टिव होंगे, कई सारे एडजेक्टिव वर्ड होंगे। जैसे मैं एक सेंटेंस के रूप में आपको देना चाहूँगा, इसको इरेज करता हूँ, देखिए देखिए।
A black bird sitting on the tree flew away. इस पर नज़र डालिए दोस्तों कि आपका कौन सा एडजेक्टिव है और कौन सा एडजेक्टिव फ्रेज है। नज़र डालिए दोस्तों, बताइए एडजेक्टिव और एडजेक्टिव फ्रेज क्या है। <coughs> देखिए कुछ नहीं करना आपको, सिर्फ एक बात ध्यान देना है कि इस पूरे सेंटेंस में अपने मेन वर्ड को ढूंढना है। क्या ढूंढना है? मेन शब्द को ढूंढिए। मेन शब्द क्या है? एक्शन क्या हो रहा है? एक्शन, इसका वर्ब कहाँ है? वर्ब कहाँ है? चिड़िया कौन सा एक्शन कर रही है? फ्लेव अवे, उड़ने का, उड़ने का काम कर रही है। जब एक्शन उड़ने का हो रहा है दोस्तों तो ये आपका वर्ब है, और जब एक्शन हो रहा है तो कोई ना कोई एक्शन करने वाला होगा। एक्शन कौन कर रहा है? ये बर्ड कर रही है, कर रही है, है कि नहीं? ये आपका सब्जेक्ट हुआ, यानी कि डूअर हुआ, यानी कि काम को करने वाला हुआ। अब क्या है, क-, कौन कैसी चिड़िया है? चिड़िया आपकी ब्लैक है। क्या है? ब्लैक है। तो मैंने उसकी थोड़ी सी विशेषता बताने का काम किया। चिड़िया कैसी है? ब्लैक है, है ना, काली चिड़िया। मैं रेड कह देता, येलो कह देता, ब्लू कह देता, ठीक है। तो ये विशेषता है, हम कुछ भी कह सकते हैं। ये उसके लिए डिटर्मिनर, हमने डिटर्मिनर भी आर्टिकल बताया था। डिटर्मिनर में आर्टिकल आते हैं, है ना। आपको क्या आता है? आर्टिकल। आर्टिकल तीन तरीके से होते हैं, ए एन द. तो यहाँ बात आपको समझ में आया होगा। ये आपका क्या है? एडजेक्टिव है। ये आपका डिटर्मिनर है, ये आपका मेन वर्ड है। अब ये सब्जेक्ट है और वर्ब आपका क्या है? ये है। बाकी ये चीज़ें क्या है? बाकी ये चीज़ें क्या है? सिटिंग ऑन द ट्री. तो वही है आपका एडजेक्टिव फ्रेज है दोस्तों। क्या है? एडजेक्टिव फ्रेज है। क्योंकि यदि मैं इस सेंटेंस एडजेक्टिव फ्रेज को सेंटेंस से बाहर कर दूं, क्या कर दूं? सेंटेंस से बाहर कर दूं। जैसे मैं यहाँ लिख दूं सिटिंग ऑन द ट्री, क्या लिख दूं दोस्तों? सिटिंग ऑन द ट्री मैंने यहाँ लिख दिया। इसको मैं एक मिनट के लिए हटा देता हूँ, यहाँ से हटा देता हूँ ये। अब ज़रा इस सेंटेंस का जो है देखिए कॉन्सेप्ट सही है। A black bird flew away, एक काली चिड़िया उड़ गई, तो सेंटेंस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, बस ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। क्या है दोस्तों? एडिशनल इन्फॉर्मेशन है जो कि हमारे फ्रेज के रूप में आई है। किसके रूप में आई है? और फ्रेज के रूप में आई है। और किसकी विशेषता बता रही है बताइए? सिटिंग ऑन द ट्री, यहाँ लिख देते हैं सिटिंग ऑन द ट्री, ये, ये लिख देते हैं। अब सिटिंग ऑन द ट्री, पेड़ पर कौन बैठ रहा है? पेड़ पर कौन बैठ रहा है? तो पता चल रहा है बर्ड, ये चिड़िया बैठ रही है। मैं कह देता sitting on the wire, sitting on the table, sitting on the tree, तो कुछ भी कह सकता है। तो ये उसकी विशेषता बताने का काम कर रहा है। और हम ये क्या है आपका एक प्रकार का एडजेक्टिव फ्रेज है।
क्योंकि कई सारे वर्ड का ग्रुप है, है कि नहीं। लेकिन आप ज़रा इसको मैंने अलग कर लिया, क्या इसका कंप्लीट अर्थ है? तो कंप्लीट अर्थ भी नहीं है। यहाँ पर देख लीजिए, अगर अलग कर लेंगे तो कंप्लीट अर्थ नहीं है, लेकिन अपना तो अर्थ है ही है कुछ ना कुछ। तो सिटिंग ऑन द ट्री, पेड़ पर बैठा है, लेकिन कौन बैठा है ये नहीं पता चलता है जब तक हम उसको सेंटेंस में यूज नहीं करते दोस्तों। तो उम्मीद है कि आपको डिटर्मिनर एडजेक्टिव और एडजेक्टिव फ्रेज समझ में आया होगा। बोलिए, यहाँ तक किसी कोई परेशानी, कोई दिक्कत दोस्तों यहाँ तक? तो यहाँ मैंने बताया किस तरीके से। एक बात यहाँ से नोट कर लीजिएगा दोस्तों कि एडजेक्टिव हमेशा सब्जेक्ट के पहले आता है, लेकिन एडजेक्टिव फ्रेज हमेशा सब्जेक्ट के बाद आ जाता है। क्या दोस्तों, नोट करके लिख लीजिएगा कि एडजेक्टिव हमेशा सब्जेक्ट के पहले आता है और एडजेक्टिव फ्रेज हमेशा सब्जेक्ट के बाद आता है। ये क्या है आपका एडजेक्टिव फ्रेज है। किस तरीके से देखिए, जैसे मैं एक सेंटेंस देता हूँ, अब आपको कैसे फाइंड आउट करना है दोस्तों। देखिए बात को समझिएगा, अरेंज करना है। मैं यहाँ लिख देता हूँ सेंटेंस पी क्यू, ऑप्शन दे देता हूँ यहाँ पर। पहला ऑप्शन ये ऑप्शन है, ये B option, C option, D option, इन चार। ये आपका पी क्यू आर एस इस तरीके से आपके नेवी, एयरफोर्स या डिफेंस में आपसे CGL द्वारा कंडक्टेड एग्जाम में उसमें थोड़ा सा आपका लॉजिकल पूछा जाता है, लेकिन आपको नेवी एयरफोर्स में इस तरीके के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो इसको ज़रा अरेंज करिए दोस्तों, बताइए। तो देखिए आइए नज़र डालते हैं यहाँ पर। सबसे पहले हमको क्या ढूंढना है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है, मैन। क्या है, मैन। कैसा आदमी, बूढ़ा आदमी, ये एडजेक्टिव हो गया। और <coughs> देखते हैं एन का यूज़ है, तो हमने कहा डिटरमिनर में आपको तीन तरीके के आर्टिकल आते हैं, ए, एन और द। तो ये हो सकता है, तो इसके पहले क्या आ जाएगा, एडजेक्टिव फ्रेज बाद में, एडजेक्टिव पहले, डिटरमिनर भी पहले, तो बताया था। तो यहाँ ओल्ड मैन ये ठीक है, इसके पहले क्या लगा देंगे हम, an old man. Getting point दोस्तों। तो सबसे पहले क्या आएगा, क्यू, सबसे पहले क्यू आएगा, उसके बाद क्या आएगा? आर, एन ओल्ड मैन, उसके बाद विथ अ स्टिक पी आएगा, उसके बाद फेल डाउन, गिर गया, ऑप्शन ए, क्योंकि एक बूढ़ा आदमी जो छड़ी के साथ था और गिर गया, गिर गया है ना, तो ये आपका सबसे पहले क्यू, फिर आर, फिर पी, उसके बाद एस। तो दोस्तों ये जो है इसी तरीके से आपसे क्वेश्चन पुटअप किया जाता है पी क्यू आर एस के माध्यम से। तो हम इस पर कई तरीके के अच्छे अच्छे प्रकार के टाइप्स बहुत अच्छे से इनको स्टडी करेंगे, क्योंकि ये लास्ट में हम लोग इनको अच्छे से पढ़ेंगे। लेकिन जो बेसिक आपका यहाँ से उठ करके आता है पॉइंट, तो वो यहीं से उठ करके आता है। अभी तो मैंने सिर्फ आपको सब्जेक्ट के पार्ट लिए, किसका पार्ट लिए हैं दोस्तों? सब्जेक्ट का पार्ट लिए हैं, प्रेडिकेट का पार्ट अभी शामिल नहीं किए हैं, प्रेडिकेट का पार्ट अभी शामिल नहीं किया, सिर्फ हमने वर्ब लिया है। लेकिन प्रेडिकेट में हमने देखिए कितना डिस्क्राइब किया है कि ऑक्सिलरी वर्ब और मेन वर्ब जो है, है ना, उसके बाद जो आपका ऑब्जेक्ट होता है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट में कॉम्प्लीमेंट होता है सब्जेक्ट और ऑब्जेक्टिव, तो वो जब टूटता है तो वहाँ से आपको क्वेश्चन पुटअप होकर के यहाँ, ये तो मैंने सिर्फ इसके पार्ट लिया है, है ना दोस्तों। तो ये जानते रहिए किस तरीके से इनका यूज किया जाता है। आइए, तो यहाँ पर आप लोगों ने समझ लिया क्या है क्वालिफायर, डिटर्मिनर, एडजेक्टिव और एडजेक्टिव फ्रेज। हम चलते हैं अब आपको प्रेडिकेट के पार्ट पर, प्रेडिकेट के पार्ट पर उसको सीखते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ मैं लिखता हूँ प्रेडिकेट, प्रेडिकेट, ठीक है। प्रेडिकेट में हमने बताया आपको क्या क्या होते हैं, वर्ब, ऑब्जेक्ट, कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। वर्ब में आपको बताया क्या, प्राइमरी और मॉडल। ऑब्जेक्ट में हमने बताया direct object, indirect object. Complement में हमने आपको बताया सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट, ये बताया। गेटिंग पॉइंट दोस्तों। तो इतनी बातें मैंने इसमें बताई हैं। अब एक एक पॉइंट यहाँ सीखते हैं। प्रेडिकेट की शुरुआत वर्ब से होती है, उसमें ऑब्जेक्ट भी होता है और कॉम्प्लीमेंट भी होता है, ठीक है। वर्ब, ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट जो मूल आपके हथियार हैं। अब इसमें प्राइमरी वर्ब क्या है, मॉडल वर्ब, इसको थोड़ी देर बाद सीखेंगे। पहले हम ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट सीख लेते हैं, ठीक है दोस्तों। ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट में डिफरेंट क्या होता है, what is the difference between object and complement. We know that object are two types, direct object and indirect object. What is the direct object, what is the indirect object. देखिए दोस्तों, जैसे एक्सरसाइज। यहाँ मैं लिखता हूँ एक ही सेंटेंस में सारी चीज़ें। My father sent me a money order, a money order, ठीक है। आइए, ये आपको एग्जाम्पल हो गया। अब दूसरा एग्जाम्पल यहाँ देते हैं थोड़ा सा, ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट में different. Ram has a ball, Ram is a boy. दो सेंटेंस मैंने लिखे हैं दोस्तों, और दोनों सेंटेंस आपको देखना है। इसमें आपको कॉम्प्लीमेंट कौन सा है, ऑब्जेक्ट। देखिए ये ऐसा कॉन्सेप्ट है जो मैं आपको देने वाला हूँ, इस तरीके से आपको कहीं नहीं मिलने वाला कि डिफरेंट क्या है कॉम्प्लीमेंट में और ऑब्जेक्ट में। देखिए दोस्तों, ये समझ लीजिए, राम हैज़ अ बॉल, क्या? Ram has a ball, Ram is a boy, ठीक है। आइए इस पर चर्चा करते हैं। Ram is a boy, Ram क्या है? लड़का है। Ram is a boy, Ram जो है वही क्या है? लड़का है। ये जो बॉय है वही कौन है? राम है दोस्तों, है कि नहीं, है ना? तो ये क्या हुआ, एक दूसरे क्या है? कॉम्प्लीमेंट है। क्या है दोस्तों? कॉम्प्लीमेंट है, क्योंकि पूरक है कि जो राम है वही बॉय है और जो बॉय है वही राम है। गेटिंग पॉइंट दोस्तों? तो ये क्या है आपका कॉम्प्लीमेंट। लेकिन जरा बात को समझिए, क्या ये जो राम है वही आपका बाल है या जो बाल है वही राम है? तो नहीं है, तो दैट इज ऑब्जेक्ट. ऑब्जेक्ट राम के पास क्या है? बॉल है, और राम यहाँ क्या था? बॉय। ठीक है दोस्तों, तो जब आपको एक दूसरे से मैच ना करे तो आपका कॉम्प्लीमेंट कि वो पूरा का काम कर रहा है कि राम के पास क्या है? बॉल है, और वो कॉम्प्लीमेंट यानी कि वो ऑब्जेक्ट काम कर रहा है दोस्तों, यहाँ पर क्या है? पूरक का काम। तो डिफरेंस समझ में आ गया ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट में। अब चलते हैं यहाँ पर चर्चा करते हैं डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट की। किसकी? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट की। तो यहाँ कह रहा है my father sent me a money order, ठीक। अब इसमें आपको पहचानना है कि आपको कौन सा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, कौन सा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है कि नहीं। पहले बताओ ऑब्जेक्ट है कि नहीं है, ऑब्जेक्ट है कि नहीं है, बोले दोस्तों, है ना। तो ऑब्जेक्ट है क्योंकि ऑब्जेक्ट पहचानने के लिए व्हाट या होम का प्रश्न करते हैं, व्हाट या होम का प्रश्न करते हैं। तो जरा प्रश्न करिए, my father sent, my father sent what, तो मेरे पिता ने क्या भेजा, तो पता चला क्या, मनी ऑर्डर। जब डायरेक्ट आंसर मिला व्हाट का प्रश्न करने से, ये हमारा कैसा ऑब्जेक्ट हुआ, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हुआ। किसको भेजा, मुझे भेजा, तो ये आपका क्या है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है।
गेटिंग पॉइंट दोस्तों, आपको उम्मीद है समझ में आया। माय फादर सेंट व्हाट, और क्या भेजा, मनी ऑर्डर भेजा, तो ये आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हुआ। और किसको भेजा, मुझे भेजा, तो ये आपका क्या है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हुआ। गेटिंग पॉइंट दोस्तों, ठीक है। इस पे एक क्वेश्चन बेस्ड आता है, जब हम देखिए सामान्यतः इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पहले रखते हैं, ध्यान दीजिएगा, सामान्यतः इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को डायरेक्ट ऑब्जेक्ट से पहले रखते हैं, लेकिन जब भी इनके हम प्लेस में इंटरचेंजिंग करते हैं, कुछ परिवर्तन करते हैं, यानी कि इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के बाद ले जाते हैं, जब ले जाते हैं तो हम प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन टू या फॉर यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं दोस्तों, टू या फॉर यूज करते हैं, ये जानते रहिए। ये पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा कि जब भी कभी यदि सामान्यतः, ऐसे जनरली लिख लीजिएगा, सामान्यतः डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के पहले हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं, लेकिन जब कभी भी इनके स्थान में परिवर्तन किया जाता है, यानी कि इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को हम बाद में ले जाते हैं, तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट से पहले हम प्रीपोजिशन टू या फॉर का प्रयोग करते हैं। जैसे एग्जाम्पल, इसी को मैं आपको बताना चाहूँगा, ध्यान दीजिएगा। My father sent a money order to या फॉर मी। ठीक है दोस्तों, ये आप इसको करेक्ट करिएगा, बात समझ में, ठीक है। तो जब भी कभी इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हमेशा यदि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के बाद में जाता है तो प्रीपोजिशन टू या फॉर लेता है, तो टू या फॉर लगा दीजिएगा। आइए अब बात को समझते हैं थोड़ा कॉम्प्लीमेंट की। कॉम्प्लीमेंट की बात करते हैं। देखिए अभी जो मैंने कहा बताया आपको डायरेक्ट ऑब्जेक्ट इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, इसका वॉइस में बहुत ही यूज है। आपको मनी ऑर्डर से भी सेंटेंस बनेगा और आपका किससे बनेगा, मी से भी सेंटेंस स्टार्ट होगा। तो ऑप्शन में दोनों मिलते हैं तो कभी-कभी बहुत ही कन्फ्यूजन होगा। ये बेसिक बातें हम लोग वॉइस में सीखेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। चलते हैं complement, subjective complement, objective complement. What is subjective complement, what is objective complement. That words qualify the subject is called subjective complement और that words is qualifies object is called objective complement. Getting point? तो जो वह शब्द जो, अ, सब्जेक्ट को क्वालिफाई करने का काम करे सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट, और जो आपको ऑब्जेक्ट क्वालिफाई करने का काम करे ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट। देखिए दोस्तों एग्जाम्पल समझ लीजिए। <coughs> देखिए यहाँ जैसे मैंने बताया अभी आपको बताया ना, यहाँ, अ, कॉम्प्लीमेंट और ऑब्जेक्ट में अंतर आपको समझ में आया होगा। अब यहाँ आपको बताते हैं दोस्तों, समझिए। The class teacher elected Mohan Mohan monitor monitor. समझ लीजिए दोस्तों, द क्लास टीचर। अब यहाँ पर ये आपको समझना है कि ये आपका ऑब्जेक्ट है या कॉम्प्लीमेंट है, ऑब्जेक्ट है या कॉम्प्लीमेंट है। और ये आपका कॉम्प्लीमेंट है तो किस टाइप का है। ये जो क्लास टीचर है, क्लास टीचर है, इलेक्ट किए, चुने किसको, मोहन को। किसको चुने, मोहन को। और मोहन को क्या बनाया गया, मॉनिटर बनाया गया। क्या बनाया गया दोस्तों, मॉनिटर बनाया गया। बात समझ में? तो ज़रा बात को नज़र डालिए तो ये क्या, ज़रा जो क्लास टीचर है क्या वो मोहन है? नहीं, बहुत अच्छे समझिए, जो क्लास टीचर है क्या वो मोहन है? नहीं है। जब मोहन नहीं है तो ये आपका क्या है, ऑब्जेक्ट है। क्या है दोस्तों, मोहन क्या है, ऑब्जेक्ट है, है कि नहीं? मोहन आपका ऑब्जेक्ट हुआ, ये आपका वर्ब हुआ, ये आपका सब्जेक्ट हुआ। अब ये ऑब्जेक्ट को क्या बनाया गया, मॉनिटर बनाया गया। तो ये मॉनिटर कौन बना, मोहन बना। मॉनिटर कौन बना, मोहन बना। तो ये कैसा कॉम्प्लीमेंट हुआ, ये मॉनिटर इसका सप्लीमेंट हुआ कि नहीं? तो कैसा कॉम्प्लीमेंट हुआ, ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट हुआ दोस्तों। क्या हुआ, ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट हुआ। गेटिंग पॉइंट? ध्यान से एक बार फिर समझ लीजिए। मैंने कहा ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है, है कि नहीं? ये मोहन ही क्या बना, मॉनिटर बना। जब मॉनिटर कौन बना, मोहन। तो ये मोहन बना, तो ये मोहन यहाँ क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो ये मॉनिटर इसी का पूरक है। तो क्या करना कर रहा है, कॉम्प्लीमेंट काम कर रहा है। तो कैसा कॉम्प्लीमेंट हुआ, ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट हुआ। ठीक है दोस्तों, बात समझ में चलते हैं। अब इस पर एक क्वेश्चन आता है आपसे, यही मैं सेंटेंस यहाँ पर देता हूँ, the class teacher elected Mohan as like monitor. अब बताइए दोस्तों, सेंटेंस क्या सही हुआ गलत हुआ, बोलिए। सेंटेंस ये सही हुआ या गलत हुआ?
तो हमेशा जान लीजिए कि कभी भी ऑब्जेक्टिव नोट करके लिख लीजिएगा, कभी भी ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट से पूर्व या पहले एज और लाइक का प्रयोग नहीं किया जाता है। कभी भी ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट से पहले एज और लाइक का प्रयोग नहीं किया जाता। जैसे एक एग्जांपल और देते हैं, the people of India, people of India elected Modi, elected Modi as like PM. तो बात को समझिए, जो पीपल ऑफ इंडिया है, भारत के लोग हैं, उन्होंने मोदी को चुना एज लाइक पीएम, यानी कि पीएम चुने कि पीएम के जैसा चुना गया। तो क्या बताइए, सप्लीमेंट होता है पीएम का, यानी कोई उसका सहयोगी होता है, तो ये उसका यानी कि पीएम के जैसा कोई और बनाया जाता है तो नहीं बनता दोस्तों। तो एज और लाइक का प्रयोग नहीं किया जाएगा, यहाँ पर इसको रिमूव किया दीजिए, be remove as and like, है ना। ठीक है दोस्तों, तो ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट के पहले कभी भी हम किसका यूज नहीं करते हैं, एज और लाइक का प्रयोग नहीं करते हैं दोस्तों। अंडरस्टैंड, समझ में आ गया? बोलिए, ये नोट कर लीजिए तो फिर आगे चलते हैं। बताइए दोस्तों, चले भाई, ये आपका कॉम्प्लीमेंट हुआ। जैसे अब इस पर ये क्वेश्चन यहाँ से पूछता है, दूसरा क्वेश्चन जो आपसे, ये आपका ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट हुआ, आपको सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट जो पूछता है। देखिए दोस्तों, it is me who helped you, who helped you. Sentence, क्या कोई एरर है? क्या कोई एरर है दोस्तों? It is me who helped you, तो यहाँ पर पूरी तरीके से सेंटेंस इनकरेक्ट है। आपको यहाँ कोई भी जो है वर्ड जो है करेक्ट मतलब इनकरेक्ट नहीं लग रहा होगा, लेकिन यह पूरी तरीके से गलत है दोस्तों। जरा समझिए, it is me, it is me, ये कौन है? ये यही तो है। ये कौन है? यही तो है, है कि नहीं? जब ये क्या है आपका सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है, यानी सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट है, तो subjective complement always be use as the subject, यानी हम सब्जेक्ट के जैसा यूज करते हैं। तो यहाँ पर हमको कैसा केस होना चाहिए? सब्जेक्टिव केस होना चाहिए। क्या होगा? It is I who helped You. Getting point दोस्तों, ये सेंटेंस सही होगा। तो यहाँ पर मी को रिमूव कर दीजिए और आई को लिख लीजिए। क्या लिख लेंगे दोस्तों? आई को, ठीक है। <clears throat> तो इस तरीके से आपसे पूछा जाता है कि यदि आपका कभी भी, जैसे मैं आपको डायग्राम बना के देता हूँ दोस्तों, ये नोट कर लीजिएगा, ये डायग्राम आप लोग नोट कर लीजिएगा। यदि ये सब्जेक्ट यूज है, सब्जेक्ट के बाद <coughs> आपका जो is, am, are, was, were का प्रयोग है, उसके बाद कोई भी नाउन और यदि प्रोनाउन आता है तो उसका केस हमेशा कैसा होता है? सब्जेक्टिव होता है। कैसा होता है दोस्तों? सब्जेक्टिव केस में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और ये सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट होता है इस सब्जेक्ट का। ये क्या होता है? सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट होता है। और subjective complement always used in subjective case. Getting point दोस्तों, ये आपको नोट करना होगा। तो हमने आज सीखा दोस्तों direct object, indirect object, complement और आपका ऑब्जेक्ट में अंतर क्या है, सब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट क्या होते हैं, ये हमने सीखा। इसका हमारा बेसिक सेशन अभी ये हमारा वर्ब का पार्ट बचा हुआ है जो प्राइमरी और मॉडल के नाम से जानता है। किसके नाम से? प्राइमरी और मॉडल के नाम से। तो ये हम लोग कल के वीडियो में सीखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, thank you.